बच्चों, लास्ट टाइम पर हम लोगों ने पढ़ा था, नया चैप्टर शुरू किया इसमें। कौन सा चैप्टर है ये? MICROBES IN HUMAN WELFARE, मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। मानव कल्याण में सूक्ष्म जीवों का क्या उपयोग है? हम लोग अपने कुछ खाद्य पदार्थों का उत्पादन में सूक्ष्म जीवों का उपयोग करते हैं। सूक्ष्म जीव मतलब कि मोस्टली बैक्टीरिया एंड फंजाई, जीवाणु और कवक या फफूंदी, इनका सर्वाधिक उपयोग हम लोग करते हैं खाद्य पदार्थों के उत्पादन में। तो ये चैप्टर में लास्ट टर्म पर हम लोगों ने पढ़ा था MICROBES IN HUMAN WELFARE में मिल्क, जो डेयरी इंडस्ट्री होती है, डेयरी इंडस्ट्री में दूध से दही बनाने, क्रीम बनाने, पनीर बनाने आदि में किन-किन जीवाणुओं का प्रयोग होता है और इन जीवाणुओं की सहायता से ये बनाए भी जाते हैं और इनमें इस एक विशेष प्रकार का फ्लेवर या टेस्ट या स्वाद उत्पन्न किया जाता है, बनाया भी जाता है और उनको अच्छा बनाने में इन जीवाणुओं का, इन सूक्ष्म जीवों का उपयोग करते हैं। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म, ये जो सूक्ष्म जीव हैं, इनका उपयोग खाद पीने की चीज़ों में बहुत किया जाता है और इनके बारे में डिटेल से हम लोग पढ़ते हैं किसमें, माइक्रोबायोलॉजी। जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसका नाम है माइक्रोबायोलॉजी, सूक्ष्म जैविकी, उसमें इसका उपयोग किया जाता है। तो ये जो माइक्रोबायोलॉजी होती है, सूक्ष्म जैविकी होती है, उसमें जो सूक्ष्म जीव होते हैं उनको किस किस तरह से हम उपयोग करके किन किन खाद्य पदार्थों का अच्छे ढंग से बना सकते हैं और वो खराब जल्दी ना हो, इसका भी उसमें उपाय करते हैं। तो मिल्क या डेयरी इंडस्ट्री के बाद, डेयरी इंडस्ट्री में जो लास्ट टाइम पर पढ़ा था कि सूक्ष्म जीव किस किस को कैसे उत्पन्न करते हैं, उसमें कौन कौन से सूक्ष्म जीव उपयोग में लाए जाते हैं। इसके बाद आज करते हैं D O U G F, dough. Dough माने गुथा हुआ आटा, मतलब पानी डाल के आटे को गूंथते हैं ना, तो उसको आटे में पानी मिले हुए आटे को गुथा हुआ आटा या डफ कहते हैं, D O U G H, गुथा हुआ आटा या डफ।
तो ये आटा किसका? चावल, दाल, चना, गेहूँ, आटा, मैदा जो होता है, इन सभी के आटे का क्या किया जाता है? FERMENTATION. गुथे हुए आटे को पानी मिला देते हैं, आटे को, चावल का, दाल का, चने का, तो पानी मिलाकर रखते से इसको क्या होता है? FERMENTATION या किण्वन होता है। और ये जो फर्मेंट हो जाता है, किण्वित हो जाता है, तो फिर इसका उपयोग हम विभिन्न प्रकार की चीज़ों में करते हैं, जैसे कि ढोकला खमण में बनाने में। ढोकला और खमण बेसन के आटे का खमीर उठाया जाता, फर्मेंट किया जाता है। बेसन के आटे को फर्मेंट करके ढोकला और खमण बनाते हैं। दाल चावल का जो आटा होता है, इससे इसका FERMENTATION करके, किण्वन करके डोस, डोसा और इडली इडली बनाया जाता है। इसके बाद भटूरे में भी, भटूरे में मैदे का उपयोग किया जाता है। मैदे का आटा जो है इसमें फर्मेंट कर लिया जाता है और फिर इससे बनाया जाता है। तंदूरी रोटी बनाने में भी FERMENTATION आटे का किया जाता है, किण्वन किया जाता है, तब भटूरे की ये तंदूरी रोटी बनाई जाती है। नान भी इसी तरह से बनाई जाती है। तंदूरी रोटी और नान बनाने में फर आटे का FERMENTATION या किण्वन किया जाता है, आटा या मैदा। और जलेबी में मैदे का उपयोग किया जाता है, तो जलेबी बनाने में भी मैदे को पानी में डाल के रख देते हैं एक दिन पहले से, और जब उसमें FERMENTATION या किण्वन हो जाता है तब जलेबी बनाते हैं। तो FERMENTATION किसी भी आटे को पानी में डाल के रख दें, मिला के रख दें, FERMENTATION में क्या होता है, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। FERMENTATION में कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलने से वो सॉफ्ट और या मुलायम हो जाते हैं। जैसे ब्रेड होती है, ब्रेड में छेद होते हैं, तो छेद क्यों होते हैं? छेद इसलिए होते हैं क्योंकि उसमें फर्मेंट कर लिया गया, और जब उसको ओवन में सेकते हैं, आग में रखते हैं, तो आग में रखने से क्या उसकी, उसके अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो बाहर निकलती है तो वहीं पर छेद बन जाते हैं। इसलिए ब्रेड में जो बहुत सारे छेद होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होते हैं। अगर कार्बन डाइऑक्साइड ना निकले तो उसमें छेद होंगे ही नहीं, तो फिर मुलायम भी नहीं होगी।
तो FERMENTATION से अलग-अलग जो डिज़ाइन बनती है, उसका टेक्सचर बनता है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड के कारण मुलायम होती है। कार्बन डाइऑक्साइड के कारण इसमें विशेषता होती है, कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। जलेबी बनाई जाती है, उसको पान जब सिकाई की जाती है तो क्या होता है, सिकाई करने पर जलेबी की उसमें कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है तो जलेबी में छेद हो जाते हैं। उन छेद में क्या होते हैं, जब इसको चीनी की चाशनी में डालते हैं उन्हीं छेदों में चाशनी भर जाती है। तो इस प्रकार से ये प्रक्रिया होती है। तो जलेबी बनाने में तो बैक्टीरिया इसमें क्या करते हैं, FERMENTATION या किण्वन उत्पन्न करते हैं और विशेष प्रकार का जो फ्लेवर है, स्वाद भी उत्पन्न करते हैं। बहुत ही विशिष्ट स्वाद भी उत्पन्न होता है इनके द्वारा, ठीक है ना, क्योंकि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है FERMENTATION में, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलने के कारण ही इनमें सॉफ्टनेस होती है, ये मुलायम होते हैं और इसके अंदर छेद होते हैं तो ये बहुत ही मुलायम होते हैं और डाइजेस्टिव भी होते हैं, पाचक भी होते हैं। तो बेकरी इंडस्ट्री में जहाँ ब्रेड, बिस्कुट आदि बनाए जाते हैं वहाँ ईस्ट का उपयोग किया जाता है। ईस्ट भी एक क्या है, सूक्ष्म जीव या माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। ये फन, ये एक प्रकार की फंजाई या फफूंदी है जिसमें फर, जिसके द्वारा FERMENTATION या किण्वन की क्रिया होती है और इसके कारण जिस चीज़ का फर्मेंट किया जाता है उनमें मिठास भी आ जाती है। तो ईस्ट के द्वारा ब्रेड, बिस्कुट आदि बेकरी इंडस्ट्री में बनाए जाते हैं। इसके अलावा जो पाम ट्री होता है, एक ताड़ का पेड़ पाम ट्री होता है, इसमें जो इससे जो रस प्राप्त होता है उसका FERMENTATION या किण्वन किया जाता है और जो कि FERMENTATION करने से पाम ट्री के जो रस प्राप्त होता है उसका FERMENTATION करने से अल्कोहल प्राप्त किया जाता है, अल्कोहल प्राप्त बन जाता है। रख दो ऐसे तो अल्कोहल बन जाएगा। और अल्कोहल बनने जो है दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में इसी अल्कोहल को जो पाम ट्री से प्राप्त होती है तो उस अल्कोहल को टोडी कहते हैं। और हमारे उत्तर भारत में इस पाम ट्री से जो अल्कोहल प्राप्त होती है, शराब प्राप्त होती है, उसको ताड़ी कहते हैं। हमारे यहाँ इसको ताड़ी कहा जाता है और दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में इसको टोडी कहा जाता है। ये पाम वाइन होती है, प्रकार की शराब होती है।
माइक्रोब्स इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स, जो औद्योगिक उत्पाद होते हैं उनमें उत-, उनके उत्पादन में माइक्रोब या सूक्ष्म जीव किस प्रकार से और सहायक होते हैं। तो इसमें हम पढ़ते हैं सबसे पहले अल्कोहलिक बीवरेज, जो अल्कोहल पेय पदार्थ है, शराब है, उसका उपयोग किया जाता है। तो जितने भी अल्कोहल बनाई जाती है, कोई भी अल्कोहल है, शराब है, विस्की है, वाइन है, जो भी शराब बनाई जाती है, किसी अनाज से बनाई जाती है, सीरे से बनाई जाती है, चावल से बनाई जाती है, सेब अंगूर से बनाई जाती है, वो सब FERMENTATION या किण्वन के द्वारा ही बनाई जाती है। FERMENTATION उसका किया जाता है, ठीक है ना। और ये FERMENTATION किसके द्वारा कर देते हैं? ईस्ट के द्वारा। ईस्ट जो कि एक फफूंदी या कवक है, उसके द्वारा FERMENTATION कर दिया जाता है, तो क्या प्राप्त हो जाता है? ये अल्कोहल प्राप्त हो जाती है। ऑर्गेनिक कंपाउंड, अब कौन-कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड के उत्पादन में कौन-कौन से माइक्रोब्स या सूक्ष्म जीवों का उपयोग किया जाता है? तो अल्कोहल में तो ईस्ट का उपयोग करते हैं, ईस्ट के द्वारा FERMENTATION करके अल्कोहल बनाते हैं। इसके अलावा एसिटिक एसिड या एसिटिक अम्ल, देखो ये इंग्लिश के नाम है, ये शब्द तो इंग्लिश के हिंदी में चाहे जैसे लिखें, एसिड को आप अम्ल लिख सकते हैं। तो एसिटिक एसिड या एसिटिक अम्ल में, और ये सब सूक्ष्म जीवों के नाम है, ये सूक्ष्म जीवों के नाम यही रहेंगे चाहे हिंदी में लिखें चाहे इंग्लिश में लिखें। तो एसिटिक एसिड का उप-, बनाने में किसका उपयोग होता है? एसिटोबैक्टर एसिटी, एसिटोबैक्टर एसिटी। और ये किसका घटक है? एसिटिक एसिड सिरके का। तो गांव वगैरह में गन्ने के रस से सिरका बनाया जाता है, तो सिरका मुख्य रूप से क्या है? एसिटिक एसिड है। और इसके निर्माण में कौन सा सूक्ष्म जीव उपयोग होता है? एसिटोबैक्टर एसिटी, ये सिरका बनाता है। नंबर दो, लैक्टिक एसिड, ये दूध में होता है। लैक्टोबैसिलस बल्गेरिस, तो ये दूध से जो दही बनाया जाता है, पनीर बनाया जाता है, क्रीम बनाई जाती है, उसको बनाने में तथा उसमें विशेष प्रकार का फ्लेवर या स्वाद उत्पन्न करने में इस सूक्ष्म जीव का, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का उपयोग किया जाता है। तीसरा है सिट्रिक एसिड। सिट्रिक एसिड या सिट्रिक अम्ल को बनाने में एस्परजिलस नाइजर का उपयोग होता है, ये बनाता है। तो इससे क्या हो जाता है? ये प्रिजर्वेटिव, प्रिजर्वेटिव क्या? संरक्षक, मतलब जो खाद पीने, खाने पीने वाली चीज़ों को सुरक्षित रखते हैं, उसको बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। और कॉन्फेक्शनरी मतलब जो ब्रेड बिस्कुट आदि बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। सिट्रिक एसिड, इसके अलावा ऑक्सैलिक एसिड या ऑक्सैलिक अम्ल, ऑक्सैलिक अम्ल बनाने में भी एस्परजिलस नाइजर, एस्परजिलस नाइजर का उपयोग होता है। तो इसमें क्या, इसका उपयोग किसमें होता है? जो सिट्रिक एसिड, ये क्वार्ट्ज क्रिस्टल के क्लीनिंग में, सफाई में, और जो ब्लीचिंग ऑफ वुड, लकड़ी को ब्लीच करने में, साफ करने में भी ऑक्सैलिक एसिड का उपयोग होता है। लेकिन इसको बनाने, बनाया किससे जाता है? किससे? से एस्परजिलस नाइजर की सहायता से बनाया जाता है। इसके अलावा ब्यूटेरिक एसिड, ब्यूटेरिक एसिड को बनाने में, ब्यूटेरिक अम्ल को बनाने में क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम का उपयोग होता है। ये बनाता है क्या? ब्यूटायरिक एसिड, ठीक है ना। और ये ब्यूटायरिक एसिड क्या है? एक फूड एडिक्टिव है, भोजन को सुरक्षित रखने, उसको बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से जो गुथा हुआ आटा होता है उससे क्या-क्या चीज़ें FERMENTATION के द्वारा बनाई जाती हैं। और इसके अलावा जो FERMENTATION या किण्वन की क्रिया होती है उसमें अल्कोहल और विभिन्न प्रकार के एसिड या अम्ल को बनाने में औद्योगिक स्तर पर इन्हीं सूक्ष्म जीवों या माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सूक्ष्म जीवों के बारे में जो मैंने बताया है उसको आप ध्यानपूर्वक सुनिए और ध्यानपूर्वक सुनने के पश्चात इसको अपनी फेयर कॉपी में नोट कीजिए और नोट्स बनाइए, ठीक है ना। और इसके पश्चात नेक्स्ट टर्न पर इसी के आगे हम लोग डिस्कस।